प्रधानमंत्री modi के करीब डेढ़ साल पहले पंजाब दौरे के दौरान हुई सुरक्षा में सेंध के मामले में अब कार्रवाई हुई है। 5 जनवरी 2022 को पंजाब के फिरोजपुर में प्रधानमंत्री narendra modi की सुरक्षा चूक को लेकर सात पुलिस अधिकारियों पर गाज गिरी है। इसमें बठिंडा के एसपी Gurbinder Singh, DSP Parsan Singh, DSP Jagdish Kumar, inspector Tejinder Singh, inspector Balwinder Singh, inspector Jatinder Singh और एएसआई राकेश कुमार शामिल हैं। इन अधिकारियों को निलंबित कर दिया गया है। बठिंडा के एसपी गुरबिंदर सिंह उस वक्त फिरोजपुर में तैनात थे। 5 जनवरी 2022 को पंजाब में सड़क मार्ग से बठिंडा से फिरोजपुर जा रहे प्रधानमंत्री के काफिले को 20 मिनट तक एक फ्लाईओवर पर रुकना पड़ा था, क्योंकि फ्लाईओवर के आगे अचानक बड़ी संख्या में प्रदर्शनकारी पहुंच गए थे। इसे सुरक्षा में गंभीर चूक की तरह देखा गया, क्योंकि राज्य के डीजीपी की सहमति के बाद ही प्रधानमंत्री का रास्ता निर्धारित किया गया था। ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा था। कोर्ट ने तीन सदस्यीय कमेटी बनाई थी, जिसमें एसपी को जिम्मेदार ठहराया था। ऐसे ही लगातार खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए b2bnews channel को सब्सक्राइब करें और झारखंडी खबरीलाल फेसबुक पेज फॉलो कर दें, ताकि पल पल की खबर आप तक पहुंचे। धन्यवाद।